अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि खैरियत होंगे। स्वागत है आप लोगों का एक नई वीडियो में। गाइस, आज की वीडियो खास करके ड्राइवरों के लिए, चाहे किसी भी चाहे किसी भी कैटेगरी में वो ड्राइविंग करते हो, उनके लिए ये न्यूज़ है, बहुत ही खतरनाक न्यूज़ है। आप लोग सबसे पहले जाकर ये काम कर लो, वरना आप लोगों का लाइसेंस कैंसिल हो जाएगा। जितने भी ड्राइवर है सबका लाइसेंस कैंसिल हो जाएगा अगर आप लोग ये काम नहीं करोगे तो। कौन सा ऐसा काम है, सारी चीजें मैं आप लोगों को बताऊंगा। और ड्राइवर सिर्फ ये नहीं कि घर खाते का हो, चाहे वो फूड डिलीवरी में ड्राइवर हो, कंपनी ड्राइवर हो, चाहे किसी भी जगह पे वो ड्राइवरिंग का काम करता हो, उसके लिए ये अनिवार्य कर दिया गया है, जरूरी कर दिया गया है। न्यूज है आज की, मैं आप लोगों के साथ न्यूज भी शेयर करूंगा, आप लोगों को सब कुछ दिखाऊंगा कि क्या न्यूज है और कौन सा ऐसा काम है जो आपको करना पड़ेगा, ठीक है। और दो दिन से मैंने आप लोगों को पहले एक जो है कि फिंगरप्रिंट का मैंने वीडियो बनाया है, आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाके देखिए। मैंने आप लोगों को साहिल एप्लीकेशन से अपॉइंटमेंट बुक करने का भी तरीका बता दिया है, आप लोग उसको देख के अपना साहिल एप्लीकेशन अच्छे से बुक कर सकते हो, ठीक है। साहिल एप्लीकेशन में जाके अपना फिंगरप्रिंट अपॉइंटमेंट बढ़िया से बुक कर सकते हो। तो न्यूज क्या है मैं आप लोगों को सुनाता हूं और आप लोग को स्क्रीन पे भी शो करूंगा, क्योंकि न्यूज जो मेरी रहती है उससे हंड्रेड परसेंट सही रहती है। कुवैत गवर्नमेंट की तरफ से जो न्यूज आती है वही मैं आप लोगों को देता हूं। तो जो न्यूज है ड्राइवरों के लिए, ये खास करके ड्राइवरों के लिए है, बाकी और लोगों के लिए है, लेकिन ज्यादातर ये ड्राइवरों के लिए। तो गाइस न्यूज क्या है मैं आप लोगों को दिखाता हूं। ओके गाइस, तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं कि आपको अभी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, सभी कुवैत में सभी के लिए biometric fingerprint residency permit और ड्राइविंग लाइसेंस रिन्यू में अनिवार्य है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट के बारे में दो वीडियो डाली है, एक वीडियो डाली थी जो न्यूज आया था, दूसरा मैंने कैसे अपॉइंटमेंट लेना है वो भी मैंने डाला था। आप देख लीजिए, इसमें जो है कि अभी कह दिया गया है कि आपका ना ही इकामा रिन्यूअल होगा ना ही लाइसेंस रिन्यूअल होगा अगर आपने बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट नहीं दिया होगा। आखिरी तक न्यूज देखें आप लोगों को और भी मैं कुछ बताने वाला हूं, और इसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा एकदम सिंपल तरीका बायोमेट्रिक के बारे में। कुवैत में आंतरायिक मंत्रालय के अधिकारियों के द्वारा जांच अनिभय शुरू कर दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट से जुड़े नियमों का उल्लंघन करता है तो उसे परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो नियमों का उल्लंघन मत करना, वरना आप लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ जाएगा। आगे देखते हैं, बताया गया है कि अब तक करीबन सड़सठ लाख लोगों ने अपना बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट की प्रक्रिया पूरी पूरी की है। अधिकारियों के द्वारा यह सुझाव दिया गया है कि तय समय के अंदर सभी को यह प्रक्रिया पूरी कर लेनी चाहिए। ऐसा नहीं करने की स्थिति में residency permit renewal, vehicle registration और ड्राइविंग लाइसेंस रिन्यूअल से वंचित कर दिया जाएगा। तो आप लोग देख सकते हो कि अगर आप लोगों ने अपना बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट तय समय पे जो टाइम दिया गया, एक जून तक जो टाइम दिया गया, अगर उस जून तक आप लोग एक जून तक अगर अपना बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट नहीं देंगे तो आपका रेसिडेंसी, ठीक है, दूसरा जो है अगर आप गाड़ी, आप खुद की अपनी गाड़ी लिए हो वो, या आपका ड्राइविंग लाइसेंस, ये तीनों आपका वंचित कर दिया जाएगा, यानी कैंसिल कर दिया जाएगा, बैंड कर दिया जाएगा और आपका रिन्यूअल नहीं होगा कभी भी, और आपको हो सकता है कि कुवैत छोड़ना भी पड़े। तो ये सबसे जरूरी है आप लोग अपना बायोमेट्रिक फिंगर। आगे देखिए न्यूज क्या है।
बताते चले कि पिछले समय बायोमेट्रिक प्रोजेक्ट को शुरू किया गया था, जिसमें करीबन नब्बे जिसमें करीबन 90 लाख नागरिकों और आठ आठ लाख अस्सी हजार प्रवासियों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया है। सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि सड़सठ हजार इंडिविजुअल जिन्होंने अभी तक इस प्रक्रिया को पूरा नहीं किया है, उन्हें जल्द ही ये प्रक्रिया पूरी कर लेनी चाहिए। तो आप लोग देख सकते हो कि अभी इतने लोगों ने, सड़सठ हजार लोगों ने अभी ये प्रक्रिया पूरी नहीं किया है। तो ये जो न्यूज है गाइस, आप लोग देख सकते हो, इसमें साफ साफ गवर्नमेंट के तरफ से कहा गया है कि अगर आप लोग, ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अधिकारियों के द्वारा ये सुझाव दिया गया है, तय समय के अंदर अगर आप लोगों ने अपना फिंगरप्रिंट जाके नहीं दिया, biometric fingerprint नहीं दिया, तो आपका जो है लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस, अगर आपके पास अपने नाम की गाड़ी है, आपने बहुत सारे यहाँ पे जो है कि अपनी गाड़ी चलाते हैं, कोई टैक्सी में चलाता है, कोई डिलीवरी में चलाता है, कहीं भी लगा के अपना चलाता है, तो उनका व्हीकल गाड़ी का रजिस्ट्रेशन पेपर जो होता है, दफ्तर जिसको यहाँ पे बोलते हैं, वो भी जो है बैन हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, रिन्यूअल नहीं होगा और लाइसेंस तो रिन्यूअल होगा नहीं। तो जितने भी खास करके कुवैत में ड्राइविंग का काम करते हैं उनके लिए ये जरूरी है। अब बहुत सारे ऐसे ड्राइवर में जिनको पता भी नहीं है कि हम अपना साहिल एप्लीकेशन से बायोमेट्रिक कैसे बुक करें, कहां पे कहां कहां पे होता है। तो गाइस इसके लिए मैंने आप लोगों को वीडियो बना के दे दी है। आप लोग जब जाओगे साहिल एप्लीकेशन में मेरी वो वीडियो देखोगे तो आप अपना आसानी से जो है अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हो और जाके अपना फिंगरप्रिंट दे सकते हो। उसमें डेट, टाइम और कौन सा लोकेशन है, आप अपने नजदीकी लोकेशन भी चूज कर सकते हो। बहुत सारा लोकेशन उसमें दिया गया है, ठीक है, और भी बहुत सारा लोकेशन ऐड भी कर रहे हैं अभी, ठीक है ना, क्योंकि कम जगह पे था तो इसलिए पूरा नहीं हो पा रहा था, तो अभी और भी उसमें लोकेशन ऐड कर रहे हैं। तो आप जब उसमें जाएंगे तो जो लोकेशन वाला नाम रहता है ना, वो सारी चीजें जो है अरबी में रहती है। तो आपको अगर अरबी पढ़ना नहीं आता है तो आप उसका स्क्रीनशॉट लेके गूगल ट्रांसलेट में ट्रांसलेट कर लेना, फिर उसमें आपको इंग्लिश में नाम दिख जाएगा एरिया का। तो जिस एरिया में आपको जाना है, जो आपको नजदीक है, आप उस एरिया को उसमें जाके सिलेक्ट कर सकते हैं और अपना उस एरिया में जाके biometric fingerprint दे देना। अगर आप लोग ये गलती करोगे, नहीं दोगे, तो फिर आप लोगों का ड्राइविंग लाइसेंस, आपका इकामा, ये सब रिन्यूअल होने से रह जाएगा, आप लोग रिन्यूअल नहीं करा पाओगे। अब आप लोग कहोगे ये सारी चीजें, मुझे कई लोगों ने कमेंट में कह रहा था कि भाई ये तो हमारी टेंशन नहीं है ना, ये तो कफीलों की टेंशन है ना, कफील अगर नहीं करवाएंगे तो हम लोग क्या करेंगे। भाई आप लोगों के कफील के पास इतना टाइम नहीं है कि वो आपको बोलेगा कि आप साहिल एप्लीकेशन में जाओ, फिंगरप्रिंट का अपॉइंटमेंट बुक करो और जाके अपना biometric fingerprint दो, ठीक है। इनके पास इतना टाइम नहीं है, आप लोगों को खुद करना है। अगर आप लोगों को मुसीबत से बचना है, आपका ड्राइविंग लाइसेंस बचाना है, आपका सिविल आईडी बचाना है, तो ये सारी चीजें आपको खुद करना है, ठीक है। आप अपना अपॉइंटमेंट बुक करें, जिस डेट में रहेगा उससे एक दिन पहले आप अपने कफील को इन्फॉर्म करें। उस सब जितने भी कुवैती हैं सबको पता है, ठीक है। आप अपने कफील को बताएं कि ऐसा है कि मेरा इस टाइम का, इस डेट का जो है अपॉइंटमेंट है, मुझे जाना है biometric fingerprint देने। खलास वो बोलेगा ठीक है जाओ, आप जाके अपना biometric fingerprint दे दे। और जो लोकेशन की बात रहेगी मैंने आप लोगों को बता दिया, उसमें देख सकते हैं कुवैत में बहुत सारी जगह, कितने सारे मॉल में है, एयरपोर्ट पे है, बहुत सारे सुपरमार्केटों में है और बहुत सारे ऐसे जगह पे इन्होंने लगा दिया है कि आप आसानी से जाके अपना फिंगरप्रिंट दे सकते हो, ठीक है। तो ये न्यूज थी गाइस, इस न्यूज को हल्के में मत लीजिएगा। जितने भी ड्राइवर लोग हैं, मैं तो ये खास करके ड्राइवर लोगों के लिए ही बनाया हूं, क्योंकि इसमें देखो रेसिडेंसी जो है कि इकामा जो है अगर वो कैंसिल हो रहा है तो हो रहा है, वो तो सबके लिए है, पूरे जितने भी कुवैत में अजनबी लोग काम कर रहे हैं सबके लिए। लेकिन जब इसमें ड्राइवर की बात है, लाइसेंस की बात है, तो मुझे लगा कि इस पे एक वीडियो बनाना चाहिए, क्योंकि मैं भी एक ड्राइवर हूं और बहुत सारे ऐसे ड्राइवर जो मेरी वीडियो देखते भी हैं, तो मुझे लगा ये बताना बहुत जरूरी है। पता नहीं आप लोगों को ये चीजें पता रही होगी या नहीं रही होगी, अगर पता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो भाई आपको अगर अब पता चली है तो आप जाके अपना जरूर से ये काम करवा लें। नहीं तो काम का है, अगर लाइसेंस आप लोगों को पता है कि कुवैत का लाइसेंस बनाने में कितनी मुश्किल होती है और लाइसेंस जल्दी बन नहीं पाता है, किसी किसी का तो छह छह महीना हो जाता है लाइसेंस यहाँ पे नहीं बन पाता है। और एक बार आपका लाइसेंस अगर किसी वजह से बैंड हो गया या कैंसिल हो गया तो फिर आपको बहुत ज्यादा दिक्कत होगी, ठीक है। आप जैसे मतलब कि आप दूसरी जगह अगर काम कर रहे हो और जो है कि आपका लाइसेंस जो है कि बैंड हो गया, आप इंडिया चले गए, फिर उसके बाद यहाँ पे आने के बाद आपका लाइसेंस बनना बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। आपको बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट ये देखो कुछ साल पहले यानी पिछले साल भी शुरू किया गया था, तो पिछले साल में कुछ लोगों का हो गया था, कुछ लोगों का रह गया था, तो फिर से ये सारा प्रोजेक्ट चालू किया गया है। तो आपको जो है जरूरी से ये काम कर लेना है गाइस, और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को पता चले और उन लोगों का भी हेल्प हो। और एक और न्यूज है कि अगर आप लोग अपना प्रोफेशन चेंज करते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप किसी और जॉब में काम कर रहे हैं और आप किसी और जगह कफाला लेना चाहते हैं, तनाजुल लेना चाहते हैं, आपकी कंपनी हो, कफील हो, जो भी, तो उस सिचुएशन में भी आपका ड्राइविंग लाइसेंस जो है रद्द कर दिया जाएगा, आपका ड्राइविंग लाइसेंस वो काम नहीं करेगा, ठीक है। आपको फिर से ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना पड़ेगा। ये भी एक प्रोफेशनल चेंज करने के ऊपर पे ये दे दिया है। तो गाइस ये सारी न्यूज थी और इस न्यूज को बनाने का मकसद सिर्फ यही था कि जितने भी मेरे ड्राइवर भाई हैं उन लोगों तक ये न्यूज पहुंचे, उन लोगों तक ये जानकारी पहुंचे, ताकि वो लोग अपना जल्दी से जल्दी ये काम कर सकें। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इसको सीरियस नहीं ले रहे हैं, जो बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट है उसको सीरियस नहीं ले रहे। मैंने बहुत सारे लोगों से बोला भी है, मेरे रूम में भी बहुत सारे लोग हैं और जो है कि तीन चार लोग मेरे रूम में भी हैं और भी मेरे दोस्त यार हैं, मैं उन लोगों से भी बोला हूं करने के लिए, तो वो लोग इसको इतना ज्यादा सीरियस नहीं ले रहे हैं। लेकिन गाइस इसको सीरियस लेना बहुत जरूरी है। आपको पता है गल्फ में जो भी नियम, जो भी कानून आता है, जो खुद कुवैती लोग अपना जाके बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट दे रहे हैं, तो अजनबी लोगों के लिए कितना जरूरी है आप लोग समझ सकते होंगे। तो आप लोगों को बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट देना बहुत जरूरी है और अगर नहीं देंगे तो उसमें आपका ही नुकसान है। तो गाइस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि ऐसे इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं दूसरे न्यूज के साथ दूसरे दिन, उसके तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज।